तो आज का हमारा टॉपिक है hard water and soft water ठीक है? जनरली हम इन रियल लाइफ सुनते ही रहते हैं कि वहाँ का पानी थोड़ा अजीब सा है, इधर का पानी थोड़ा अजीब सा है, ठीक है? मतलब वहाँ हम कपड़े धोते हैं तो कपड़े ढंग से नहीं धुलते हैं, हम नहाते हैं तो ढंग से नहा नहीं पाते हैं। तो सबका जो रीज़न होता है, वो जब होता है तो वो हमारे दो टाइप से वाटर होते हैं एक्चुअली सॉफ्ट एंड हार्ड ठीक है? वो उसी रीज़न होता है, पानी का डिफरेंस हो जाता है। पानी में क्या होता है कि थोड़ा बहुत ही एक सॉल्ट जो होते हैं ना, वो मिक्सअप हो जाते हैं। दैट्स वाई चलो इसको ही समझने की ट्राई करते हैं आज क्या होता है। तो सॉफ्ट सॉफ्ट को तो समझने की क्या ज़रूरत है, वो तो सभी को अच्छा लगता है। लेकिन मोस्टली जो है hard water उसका क्या इलाज कर सकते हैं, वो आज हम ट्राई करेंगे समझने की। तो सबसे पहली बात ये आती है कि जो हमारे पास प्योर फॉर्म ऑफ़ वाटर होती है, वो कहाँ से आती है? वो हमारे बरसात के थ्रू आती है रेन के थ्रू आती है, ठीक है? जो प्योर फॉर्म होती है, एकदम प्योर तो नहीं, थोड़ा बहुत उसमें क्या होता है, आजकल जो हमने पॉल्यूशन फैला रखा है एटमोसफियर में, वो भी उस रेन के साथ थोड़ा मिक्स हो जाता है, पर 95 परसेंट वो एकदम प्योर फॉर्म होती है वाटर की, ठीक है, ये हमें पता है एक्चुअली वैसे भी। वो क्या होता है, जब वो अर्थ पे अपने आती हैं तो यहाँ पे अपने अर्थ पे काफ़ी सॉल्ट्स हैं तो वो कैल्शियम और मैग्नीशियम मोस्टली दोनों सल्फेट भी होते हैं, इन दोनों इनके साथ है ना वो मिक्सअप हो जाती है मतलब घुल मिल जाती है एक्चुअली और जब इनके साथ घुलती मिलती है तो वो hard water में कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है? प्योर फॉर्म में आई, अर्थ पे जहाँ ये ज़्यादा सॉल्ट होंगे, जहाँ जिस इलाके में जितना ज़्यादा ये सॉल्ट होंगे, कैल्शियम, मैग्नीशियम, वो वहाँ का वाटर उतना ही हार्ड हो जाता है, ठीक है? तो ये हमारे एक्चुअली हार्डनेस का जो रीज़न होता है वो ये होता है कि जहाँ इस जिस इलाके में ज़्यादा मिलते हैं वहाँ पे हमें क्या मिलता है, ये। इसमें क्या है कि जो हमारे पास वो hard water होता है वो हमारे पास प्रीसिपिटेट बनाता है, ठीक है। ये क्या होता है, जैसे अपने कभी कूलर में कूलर में जब हम पानी डालते हैं तो जो घास की जो जालियाँ होती हैं उस पर आप कभी देखते हो कि कुछ वाइट वाइट सा जमा हो जाता है उसके अंदर, ठीक है ना। वो एक्चुअली सॉल्ट होता है जो एक्चुअली hard water बनाता है, ठीक है। जो प्रिसिपिटेट होता है वो अलग से जो अलग है, जैसे हम बाल्टी में रेगुलर किसी बाल्टी में पानी भर रहे हैं तो उसके नीचे एक परत सी जमा हो जाती है ना, तो वो इस टाइप की जैसे वाइट वाइट सी थोड़ी सी, तो वो होता है, वो एक प्रिसिपिटेट होता है, ठीक है ना। उसी को हम थोड़ा सा एक अलग से मतलब एक डिफरेंस हो जाता है, एक वाटर में एक बीच में एक वो सोर्स के कारण होता है एक्चुअली, ठीक है। तो कभी आप साबुन मतलब सोप के साथ जब आप हाथ धोते हो soft water से एंड hard water से, तो एक्चुअली होता क्या है, जब आप soft water से हाथ धोते हो तो झाग अच्छी तरह से आते हैं उसके अंदर, लेकिन जैसे आप hard water के साथ मतलब धोते हो तो वहाँ पे उसके जो झाग होते हैं वो नहीं आते, सब कपड़े भी ढंग से नहीं धुलते हैं, है ना। नहाने जाओ तो ऐसा चिपचिपा सा लगता है <laughs> तो एक्चुअली वो hard water के कारण होता है। एक्चुअली जो सोप होती है वो उसमें C seventeen S thirty five C W O N A not W N A O ये जो स्टीरिएट होता है, मतलब ये एक मॉलिक्यूल होता है, उसके अंदर कंटेन रहता है, ठीक है। अब जब hard water, जब hard water यहाँ पे आता है S thirty five C O N A, ठीक है, मान लो ये अपने hard water को हम एस एम से डिनोट कर देते हैं, तो जब ये hard water आता है तो ये क्या करता है, ये जो सोडियम होता है इसको रिप्लेस कर देता है और यहाँ पे आ जाता है सोप में। एक्चुअली सोप में होता है क्या एक्चुअली, ठीक है, ये मान लो कैल्शियम हो सकता है या मैग्नीशियम, ये क्या करता है, ये इसको रिमूव कर देता है और इसकी जगह आ जाता है। फिर ये जो होता है इसलिए इसमें हार्डनेस आ जाती है, इसलिए इसमें झाग नहीं उठते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास इस टाइप से आ जाता है, ठीक है, एम हमारे पास इस टाइप से आ जाता है, सॉरी, और सोडियम बाहर निकल जाता है। तो ये जो होता है ये हार्डनेस का रीज़न हो जाता है कि जो hard water रहता है वो सोप से रिएक्ट करता है तभी हमारे पास झाग नहीं आती उसके अंदर एक्चुअली, वो इसके कारण होता है क्योंकि ये इसके साथ रिएक्ट कर लेता है, ठीक है। तो इस कारण ये हार्डनेस जो होती है हमें काफ़ी टाइप से दिखती है। हम कभी वैसे ही नॉर्मली जब हम नहाते धोते या आ, कपड़े धोते हैं तो हमें हर टाइप में हार्डनेस नज़र आती है एक्चुअली। अब चलो ये तो हमें वैसे भी पता है ना, ये तो बस चलो थोड़ी सी नॉर्मल इन्फॉर्मेशन हो गई। लेकिन हमारा काम ये है कि जो ये हार्डनेस होती है वाटर के अंदर, हम इसको रिमूव कैसे कर सकते हैं, ठीक है। एक तो होती है टेम्परेरी और एक होती है परमानेंट। तो ये दो टाइप की हार्डनेस होती है, दोनों को समझते हैं। हम सबसे पहले टेम्परेरी हार्डनेस देखते हैं। तो टेम्परेरी हार्डनेस को हम दो टाइप से रिमूव कर सकते हैं। एक तो होता है कि इसको गर्म कर दो, बॉईल कर दो, या एक हो सकता है उसको क्लार्क मेथड, उसमें उसको बताते हैं। पहले ये देखो बॉइलिंग में क्या होता है कि जैसे देखो हमारे पास ये है, ये hard water है, क्योंकि इसमें हमारे पास क्या है, सॉल्ट एम जी है, ठीक है, ये इसके साथ वाटर के साथ मिक्सअप है। अब हम क्या करते हैं, जैसे हम इसको हीट करते हैं, जैसे हम इसको हीट करेंगे, इस पानी को हीट करेंगे, तो इसमें जो जो इनसॉल्युबल होता है, जो हार्डनेस का जो रीजन होता है, वो अलग से रिमूव हो जाता है, ठीक है। ये हमें एक्चुअली प्रीसिपिटेट फॉर्म में मिल जाता है, ठीक है, ये एक्चुअली हमें प्रीसिपिटेट फॉर्म में मिल जाता है, मतलब एक अलग से मिल जाएगा, और इसको हम जब फिल्टर से छानेंगे एक्चुअली तो ये हमें अलग हो जाएगा एक्चुअली, ठीक है। ये जो जो मेन जो रीजन है वो हमें अलग से मिल जाएगा। वैसे अगर हम कैल्शियम में देखें तो कैल्शियम में ऐसे होगा कि अगर कैल्शियम हो उस वाटर में, उसको हीट करें तो इसका भी प्रीसिपिटेट बनता है और इसको भी हम फिल्टर करके अलग कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इसका एक तो ये हुआ कि हम कैसे इस नॉर्मल बॉइलिंग से हम आ, कि उसकी हार्डनेस जो है, हार्डनेस का जो मेन रीज़न है उसको रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। ये होता है बॉइलिंग का। तो इसमें हमारे पास जो सेकंड टाइप होता है वो हमारे पास होता है क्लार्क्स मेथड। इसमें एक्चुअली ऐसे वैसे कुछ खास नहीं है, इसमें ये होता है कि ये हमारे पास एक कंपाउंड होता है, एक मॉलिक्यूल होता है, ठीक है, वो पानी में डाल दो, ठीक है, जो hard water है उसमें डाल दो, तो ये क्या करता है, जब इसे ये अपने पास hard water है, ये हमने डाला अलग से लाइम, ठीक है, उसको लाइम कहते हैं, ठीक है, इसको हमने अलग से इसमें डाल दिया, तो होता क्या है, कि ये जो हार्डनेस वाला जो पार्ट है ये तो अलग से रिमूव कर देगा ये, ठीक है, जो ये हार्डनेस वाला जो पार्ट है वो अलग से रिमूव कर देगा, एक हमें प्रिसिपिटेट में मिल जाएगा और ये हमें वाटर अलग से मिल जाएगा, उसको फिल्टर करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा। वैसे देखो इसमें देखो इसमें भी ऐसे कर सकते हैं कि ये डाला तो ये हमें अलग से मिलेगा, ये हम फिल्टर कर सकते हैं। ये हमें जो इनसॉल्युबल जो मेन रीजन होता है हार्डनेस का, जो हमारे पास ये एम जी मैग्नीशियम, ये अलग से हो जाएगा, वाटर हमें अलग से मिल जाएगा। तो एक्चुअली इसमें क्या है, बस ये याद रखना होगा इसमें कि एक क्लार्क मेथड होता है, अगर आप यूज आप ट्राई भी कर सकते हो एक्चुअली। आप अगर आपके यहाँ hard water आता है तो उसमें क्या करो, ये लाइम मिला दो, ठीक है, ये मॉलिक्यूल जो है ये, ये मिला के देखो और शायद आपको कुछ रिजल्ट नज़र आए। एक्चुअली मैंने तो प्रैक्टिकल नहीं किया है, लेकिन आप ट्राई करके देख सकते हो। अगर आपके इलाके में hard water आता है तो यहाँ पे आप ये ट्राई करके देखो, ये मिक्सअप करके देखो क्या रिजल्ट निकल के आता है, ठीक है। इससे भी हम एक हमारे पास तरीका होता है कि एक टेम्प्रेरी जो हार्डनेस होती है जो रिमूव हो सकती है बाय सिंपल मेथड, तो हम कर सकते हैं, ठीक है। इसमें हमारे पास जो सेकेंड टाइप की हार्डनेस आती है वो हमारे पास आती है परमानेंट, ठीक है। वो ऐसी हार्डनेस होती है जो टेम्प्रेरी वाले जो तरीका हमने आज में ना बॉइलिंग वाले या क्लार्क वाले, बॉइलिंग में हम गर्म कर दो और क्लार्क में एक जो लाइम है उसको मिला दो, तो हमारे पास जो, जो hard water जो होता है, जो एक्चुअली जो मेन रीजन होता है मैग्नीशियम एंड कैल्शियम, तो हम, वो हमें अलग हो जाता है और उसको हम फिल्टर करके अलग से कर सकते हैं, ये होता है। लेकिन एक्चुअली कुछ होता है कि कुछ वाटर होते हैं जो बहुत ही ज़्यादा हार्ड होते हैं ना, उनको <laughs> मतलब वो ऐसे टेम्प्रेरी मेथड से नहीं निकालते। तो एक होते हैं उस टाइप के जो वाटर होते हैं वो परमानेंट हार्डनेस होती है उसके अंदर। तो उसके लिए भी चार तरीके हैं एक्चुअली, ठीक है। उसमें जो सबसे पहला जो तरीका आता है उस हार्डनेस को रिमूव करना, एक्चुअली हमें रिमूव क्या करना है, मैग्नीशियम जो कैल्शियम सॉल्ट है उसको रिमूव करना है, बाकी हमें वाटर हमें फॉर्म में मिल जाएगा ना, एक अच्छी फॉर्म में मिल जाएगा, उसको हम बाद में बॉईल भी कर सकते हैं थोड़ा और अच्छा बनाने के लिए। लेकिन जो मेनली जो हमारे पास होता है उसमें मैग्नीशियम कैल्शियम को हमें रिमूव करना है। तो हमें, हम इसमें जो परमानेंट हार्डनेस उसमें यूज़ कर सकते हैं वॉशिंग सोडा, ठीक है। वॉशिंग सोडा क्या कर सकते हैं हम, जैसे हमारे पास ये है एम, यहाँ पर एम हमारे पास क्या है, कैल्शियम एंड मैग्नीशियम, ठीक है। हमें ये रिमूव करना है, एक्चुअली हमारा जो टारगेट है हार्डनेस को रिमूव करने का, एक्चुअली हमारा ये कैल्शियम एंड मैग्नीशियम को रिमूव करने का ही हमारा टारगेट है, ठीक है। तो ये हमने, ये हमारे ले लिया वॉशिंग सोडा, ठीक है, ये हमने ले लिया वॉशिंग सोडा। तो यहाँ जो ये हमारे पास जो ये है, जो ये सॉल्ट्स हैं, जो हार्डनेस के जो रीजन है सॉल्ट्स के, वो यहाँ इसके साथ रिमूव हो जाएंगे, ठीक है। देखो एम सी ओ थ्री, ये कैल्शियम एंड मैग्नीशियम, ये इसके साथ रिएक्ट करके वॉशिंग सोडा है, ठीक है, ये वॉशिंग सोडा है, इसके साथ रिमूव करके तो ये हमारे पास अलग से हो जाएगा और एन ए सी एल हमें अलग से मिल जाएगा, ठीक है। जो और इसको भी हम बाद में फिल्टर कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारे पास जो मैन है वो निकल गया, अब इसको हम अलग से निकाल लेंगे। वैसे अगर दूसरा एग्जांपल देखो, इसमें सी एल है तो अगर एस ओ फोर हो सिंपल वही तरीका, ये इसके साथ रिएक्ट कर लेगा, ठीक है, ये इनके साथ निकल जाएगा तो ये अलग से निकल जाएगा, ये अलग से निकल जाएगा, दोनों को हम फिल्टर करके अलग से पानी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो एक जो तरीका होता है कि हम washing N A two C O three washing soda डालते हैं उसके अंदर, जो हार्डनेस वाला जो मैटर मैटर है ना उसमें हम इस वॉशिंग सोडा डाल दें। तो एक तो तरीका हमारे पास ये होता है। इसमें हमारे पास जो सेकंड मेथड आता है वो हमारे पास आता है कैलगोन मेथड, ठीक है। जैसे हमारे पास क्लार्क मेथड था उसमें हमने लाइम डाला, ठीक है, हमारे पास कुछ मॉलिक्यूल वो उस पानी में डाल दिया और उससे हमारे पास अलग से वो फिल्टर करके निकाल लिया। अब इसमें भी क्या है, इसमें भी हमारे पास एक कंपाउंड होता है, एक्चुअली काफ़ी बड़ा कंपाउंड है, सोडियम हेक्सा मेटाफॉस्फेट, ठीक है। तो ये कंपाउंड हम क्या करेंगे, इसका यूज करेंगे उस हार्डनेस को रिमूव करने के लिए। तो, तो सबसे पहले क्या होता है कि जो ये कंपाउंड है, ये मॉलिक्यूल है, ये कॉम्प्लेक्स कंपाउंड कह सकते हैं, काफ़ी टाइप से कह सकते हैं एक्चुअली। तो ये आयंस में, पहली बात ये आयंस में स्प्लिट हो जाता है, आयंस में टूट जाता है ये, ठीक है, इधर पॉजिटिव इधर नेगेटिव में आयंस में स्प्लिट हो जाता है। अब जो हमारे पास जो आयंस वाला है इसको क्या करेंगे, इसको हम लेंगे और इसको जो अपने पास जो मैन जो अपने पास कैल्शियम मैग्नीशियम है, यहाँ एम का मतलब वही अपने बार बार बता रहा हूँ, कैल्शियम जो मैंने उसके साथ रिएक्ट करवा देंगे, उसके उसके भी आयन के साथ, पॉजिटिव आयन के साथ, ठीक है। ये हमारे पास नेगेटिव हो गया। एक्चुअली वैसे तो हम डायरेक्ट ही मिक्स करेंगे, ऐसी बात नहीं कि अलग से करेंगे, बस ये है कि ये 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 अपने आयंस में स्प्लिट होगा और वो भी अपने आयंस में स्प्लिट होगा, जो जहाँ भी मैग्नीशियम से जुड़ा हुआ है, ठीक है, जैसे यहाँ जुड़ा हुआ है तो यहाँ ये पॉजिटिव में निकल जाएगा, यहाँ नेगेटिव में, ठीक है। तो हमारे पास जो कैल्शियम और मैग्नीशियम वो पॉजिटिव हमारे पास आ जाएंगे, तो यहाँ पर सोडियम तो अलग हो जाएगा और जो मेटल है उसका जो पॉजिटिव है वो इसके नेगेटिव से रिएक्ट कर लेगा, ठीक है। तो ये क्या करेगा, इसके जो ये अपने पास जो कैल्शियम और मैग्नीशियम है इसको अपने बीच में ले लेगा, इधर बोले इधर आ जा तू, ठीक है, इसको यहाँ बीच में ले लेगा और अलग से ये अलग से ये निकल जाएगा, ठीक है। बाकी हमें प्योर फॉर्म में, हमें not pure form actually, उसमें और भी सोर्स होते हैं एक्चुअली, लेकिन हाँ थोड़ी उसकी हार्डनेस जो होती है वो काफ़ी हद तक रिमूव हो जाती है, ठीक है। ये तो ये एक तरीका ये कि हम इसके अंदर sodium hexa meta phosphate phosphate mix कर दें तो इससे भी अपनी हार्डनेस रिमूव होती है, ठीक है। ये सेकंड मेथड होता है एक्चुअली, कैलगोन मेथड भी कह सकते हैं इसके, ठीक है, सॉरी कह नहीं सकते हैं ही, ठीक है। तो ये हमारे पास सेकंड मेथड। इसमें हमारे पास जो नेक्स्ट मेथड आता है वो हमारे पास आता है आयन एक्सचेंज मेथड। इसमें भी हम एक कंपाउंड जियोलाइट या प्रीम्यूटेट इसके अंदर होता है उसको मिक्स करते हैं, ठीक है, वही हम पानी के अंदर वापस इसको मिक्स करते हैं एक्चुअली। देखो एक्चुअली अभी तक तो हमने तीन कंपाउंड तो मिक्स कर ही दिए ना। एक तो पहले जो टेम्प्रेरी जो हार्डनेस थी तो उसको पहले बॉइलिंग, उसमें क्लार्क मेथड आता है जिसमें हम लाइम डालते हैं। फिर उसके बाद हमारे पास आता है कि आ, उसको वॉशिंग सोडा के साथ डालते हैं तो वॉशिंग सोडा भी एक कंपाउंड ही है। फिर उसके साथ जो कैलगोन था उसके अंदर एक कंपाउंड डालते हैं और इसके अंदर भी हम एक कंपाउंड डालते हैं। तो एक्चुअली मोस्टली तो ये जो नाम है इसमें एक कंपाउंड ही हम डाल रहे हैं, ठीक है ना, मॉलिक्यूल। अब इसमें हम क्या करते हैं कि इसमें देखो यहाँ पर जो हम इसको वापस इसके जो अपने पास कैल्शियम मैग्नीशियम होता है, जहाँ पर कैल्शियम एंड मैग्नीशियम उनके साथ रिएक्ट करवाते हैं, ठीक है। जेड यहाँ पे ये पूरी फॉर्म है, ठीक है, इसको हमें ज़्यादा बड़ा फॉर्म है इसलिए हमने इसको शॉर्ट में लिख रखा है, ठीक है। ये हमने इसके साथ रिएक्ट किया और जो जो हार्डनेस वाला जो पार्ट है वो इसके साथ निकल जाएगा और बाकी एन अलग हो जाएगा, तो हार्डनेस तो यहाँ रिमूव हो जाएगी। तो इसमें एक दिक्कत आती है कि इसमें जो हमारे पास जो सोडियम होता है ना, ये जल्दी इसमें ख़त्म हो जाता है एक्चुअली। ये ना देखो यहाँ सेपरेट हो रहा है, अगर ये सेपरेट हो रहा है बार बार में तो हमें जो वाटर मतलब बार बार में सोडियम की नीड होगी एक्चुअली, ठीक है ना। ये बार बार अगर सेपरेट हो रहा है तो हमें सोडियम की इसमें नीड होती है। तो हम, हम क्या कहते हैं, सॉरी, तो इसमें हम क्या करते हैं एक्चुअली कि हम यहाँ पे देखो ये हमने ये कंपाउंड डाल दिया, ठीक है, ये अपने पास जो सो जियोलाइट है वो हमने इसमें डाल दिया, यहाँ से हमने हार्ड जो वाटर है यहाँ से हमने इसके अंदर डाला और यहाँ से हमें जो वाटर है वो मिल जाता है, ठीक है, जो हमें एक्चुअली जो हमें नीड होती है। लेकिन अब इसमें क्या होता है, इसमें सोडियम भी लूज होता है, ठीक है। तो होता क्या है, जो ये सोडियम बाहर निकलता है इसमें बार बार नीड पड़ती है, इसमें बहुत जल्दी ख़त्म होता है ना, इसलिए हमें इसमें बार बार नीड पड़ती है इसकी। तो इसको हमने ऐसा इस टाइप से एक सिस्टम बनाते हैं कि उसमें जो सोडियम है वो नीचे यहाँ जमा हो जाए, ठीक है, या हमारे पास ये नीचे नीचे सोडियम वाटर तो यहाँ से निकल जाए ऊपर से, ये हमने जियोलाइट डाला, पानी जियोलाइट के ऊपर गया, हमारे पास ये वाटर निकल गया। लेकिन नीचे हम क्या करते हैं, इस इंतजाम करते हैं कि जो सोडियम है जो हमें नीड पड़ेगी उसको हम नीचे जमा कर लेते हैं, ठीक है। फिर उसको वापस जो ये हमें NaCl की फॉर्म में, इसमें हम क्या करते हैं, NaCl इसके फॉर्म में आ जाता है हमारे पास ये, और इसको हम वापस से रिएक्ट करवाते हैं, वापस ऐसा होता है तो हमें वापस ये मिल जाता है, ठीक है। ये ऐसी रिएक्शन है, मतलब इस पे ही रिएक्शन है कि होता क्या है कि हम ये हमारे पास जो जियोलाइट है मेटल के साथ होता है एक्चुअली, ठीक है, यहाँ पे मिल गया हमें, और इसको हम NaCl के साथ वापस जब रिएक्ट करवाते हैं, मतलब हमें जो नीचे इकट्ठा हुआ है तो हमें वापस वो फॉर्म मिल जाती है, NaZ zeolite हमें वापस मिल जाता है। एक्चुअली इसमें नीड होती है जियोलाइट की बार बार में, इस कंपाउंड की बार बार नीड होती है क्योंकि सोडियम बहुत जल्दी इसमें रिमूव होता है, तो इसमें हमें बार बार नीड पड़ेगी, तो ये जो हमने नीचे इकट्ठा किया है जो वेस्टेज को, इसको वापस यूज कर लेंगे इसके अंदर, ठीक है। ये जो हमारे पास वेस्टेज आया है, एक्चुअली वेस्टेज में क्या है, एक तो हैवी मॉलिक्यूल आया था अपने पास, ये ये वेस्टेज की फॉर्म में आया और ये वेस्टेज की फॉर्म में आया, इन दोनों को वापस यूज करके हम वापस से जियोलाइट बना लेंगे, ठीक है। और ऐसे ही चलता रहेगा ये प्रोसेस, बार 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 ये प्रोसेस ऐसे चलता है, तो इसको हम कहते हैं आयन एक्सचेंज मेथड। तो इसमें मेहनत काफ़ी है एक्चुअली, है ना, और थोड़ा सा काफ़ी सिस्टम इसमें मतलब, आ, सोडियम जाएगा तो सोडियम को वापस इसमें इन्वॉल्व करो, तो ये बस एक तरीका है एक्चुअली, ये भी एक तरीका है, इसलिए इसको भी ऐड कर रखा है, ठीक है। सिंपल है, इसमें हमें कंपाउंड डालते हैं, कंपाउंड में हमें सोडियम जल्दी रिमूव होता है, उसको वापस हमें लेना पड़ता है, तो उसको हम वापस रिएक्ट करवाते हैं। यहाँ देखो मेटल हमारे पास जो कंपाउंड में आया है, जो वेस्टेज में आया था एक्चुअली, यहाँ निकला है, कहाँ गया, कहाँ ये, इसको वापस N A C L, C L chlorine का यूज करके जो वेस्टेज हमारे पास आया है उसमें हम एन ए सी एल डाल देंगे, नमक डाल देंगे थोड़ा सा, तो हमें वापस उस फॉर्म में मिल जाएगा, ठीक है। ये वेस्टेज आया, उसमें नमक डाल दो वापस, तो हमें वापस जियोलाइट मिल जाता है। तो ये एक्चुअली पूरा आयन एक्सचेंज मेथड होता है। इसमें हमारे पास जो नेक्स्ट मेथड आता है वो हमारे पास आता है सिंथेटिक रेजिन मेथड, ठीक है। काफ़ी ऐसे कॉम्प्लेक्स सा लग रहा है, तो इसको थोड़ा सॉल्व करते हैं, ठीक है। आ, जो सबसे इफेक्टिव है एक्चुअली, हमने जो लास्ट पढ़ा था आयन एक्सचेंज मेथड, उसमें तो क्या कर रहे थे हम कि वाटर को हम एक मॉलिक्यूल था, एक कंपाउंड था, उसमें भापा में डालो, फिर वापस से फिर हमारे वो वेस्टेज होता है उसमें वापस एन ए सी एल डाल के वापस उसको जियोलाइट में कन्वर्ट करो, तो काफ़ी लंबा एक्चुअली कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है वो, ठीक है। ये हमारे पास एक सिंपल प्रोसेस आता है, काफ़ी अच्छा प्रोसेस है ये, उससे बहुत इफेक्टिव है एक्चुअली, ठीक है। इसमें हम क्या करते हैं, देखो शुरू से इसको समझने ट्राई करते हैं। हम दो सिस्टम लेते हैं यहाँ पे, दोनों आपस में ये कनेक्टेड है एक पाइप से, ठीक है। ऐसे बनाए तो इसको समझने ट्राई करना, ठीक है। तो हमारे पास ये दो सिस्टम है और आपस में कनेक्टेड है, ठीक है। एक में तो हमने मिक्स कर रहा है कैटायन एक्सचेंज रेजिन और एक में हमने एनायन एक्सचेंज रेजिन इसमें हमने मिक्स कर रखा है, ठीक है। तो कैटायन एक्सचेंज रेजिन है, ये क्या है? ये क्या होता है कि एक बहुत कुछ लंबा लंबी चैन होती है इसकी, ठीक है, काफ़ी बड़ा मॉलिक्यूल होता है और लास्ट में हमें एस ओ थ्री एच होता है हमारे पास इसमें, ठीक है। लास्ट में हमारे पास इसमें एस ओ थ्री एच होता है। और जो, जो कैटायन में होता है, सॉरी एनायन में होता है, वो हमारे पास इसमें भी एक लंबा मॉलिक्यूल होता है, लम-, इसमें काफ़ी बड़ा मॉलिक्यूल होता है, उसके लास्ट में हमें एक एन एच टू मिलता है, ठीक है। ये एक्चुअली हमारे पास मॉलिक्यूल हैं जो हमें इसमें, ए, ये इसमें डाल रखा है अपने ने, और ये हमने सॉरी एनायन में डाल रखा है, और सॉरी तो ये हमने इसमें कैटायन वाले में डाल रखा है, ये हमारे पास कैटायन का मॉलिक्यूल है और ये हमने एनायन में मिक्स कर रखा है, ठीक है। एक बड़ा मॉलिक्यूल है, या, याद रखना हमने लास्ट का लास्ट की जो, जो उसमें एटम्स है, मॉलिक्यूल्स हैं, वो लिख रखे हैं यहाँ पे, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, वाटर को सबसे पहले इसमें कैटायन वाले में डालते हैं। तो ये हमारे पास देखो, अगर ध्यान से देखो तो हमारे इसमें H है और जो बाकी वो अलग है, इसलिए हमने जो बाकी सबको है ना उसको तो R लिख लिया और H को हमने अलग से लिख लिया, ठीक है।
ये बस शॉर्ट फॉर्म में लिखने के लिए काफ़ी काफ़ी वैसे भी लंबा मॉलिक्यूल है, तो हमने वैसे भी लास्ट का लिख रखा है इसके अंदर एक्चुअली। तो हम इसको कहते हैं पूरे को आर मान लेते हैं क्योंकि हमारा जो सारा काम है वो एच का है इसमें, ठीक है, इसको हम अलग से ले लेते हैं, ठीक है। अब हम वही कैल्शियम और मैग्नीशियम के जो जो आयन है उसके साथ हम इसको रिएक्ट करवाते हैं। तो होता क्या है, जो बाकी जो पूरा मॉलिक्यूल है वो तो हमारे पास आर के साथ निकल जाता है, सॉरी इसके कैल्शियम मैग्नीशियम के साथ निकल जाता है, ठीक है। देखो जो पूरा मॉलिक्यूल है वो तो यहाँ निकल गया, मतलब हमारा जो इनसॉल्युबल था, मतलब जो जो एक्चुअली सोल्यूबल नहीं होता, जो मेटल जो सॉल्ट हमारे पास कैल्शियम एंड मैग्नीशियम वो तो अलग से निकल गया, यहाँ पे हमारे पास आ गया H plus, ठीक है। H plus है क्योंकि हमें यही चाहिए था, सॉरी यही चाहिए था, कैटायन मतलब पॉजिटिव, तो H plus है, इसका मतलब हमारे पास जो फिलहाल जो वाटर है वो एसिडिक है, ठीक है ना। आगे पढ़ा हो, हमने पढ़ा था इक्विलिब्रियम में, तो हमारे पास क्या है, ये एसिडिक फॉर्म में हमारे पास यहाँ पर वाटर है, ठीक है, एसिडिक फॉर्म में हमारे पास यहाँ पर पानी है, ठीक है। तो ये हमारे पास एक्चुअली जो फाइनल रिजल्ट निकल के है वो यहाँ पे, मतलब यहाँ जो पानी जा रहा है इसके अंदर जाएगा तो हमारे पास वो H plus form में एसिडिक मीडियम में आ गया, ठीक है। अब होता क्या है इसके अंदर, अब ऐसे नहीं कि नॉर्मल उसमें एसिडिक मीडियम ही है, उसके अंदर ही जैसे अदर सोर्स होते हैं ना, Na plus, calcium, magnesium, ये भी मिक्सअप होते हैं, या देखो ये हमारे पास इसमें chlorine, H C O three, so तो ये भी हमारे पास इसके अंदर मिक्सअप होते हैं। ओनली ये नहीं कि हमारे पास hard water ही मिक्सअप है उसके अंदर, या मतलब कैल्शियम और मैग्नीशियम ही मिक्सअप है, अदर सोर्स भी इसके अंदर मिक्सअप होते हैं एक्चुअली, ठीक है। तो ये पानी अब हमारा इसमें जाएगा, ठीक है। इसको थोड़ा सा ईजी करने के लिए थोड़ा इसको काफ़ी कॉम्प्लेक्स सा हो जाता है, जगह छोटी है ना यार, तो काफ़ी कॉम्प्लेक्स सा हो जाता है ये, ठीक है, एडजस्ट करना पड़ता है। अब क्या होता है कि वो पानी अब एनायन वाले में जाएगा, तो एनायन हमारे पास ये है, बाकी जो पूरा मॉलिक्यूल उसको हम आर मान लेते हैं, और जो हमारे पास जो एन एच टू है ये आगे हम लिख लेते हैं। एन एच टू हमारे पास क्या होता है, बेसिक, मतलब बेस होता है एक्चुअली। तो इसका मतलब ये हमारे पास बेसिक मीडियम हमारे पास सेकंड वाला होना है, क्योंकि होना ही है, क्योंकि हमें H plus मिल गया है, H plus अगर हमें मिल गया तो सेकंड वाला हमें बेसिक मीडियम, बेस मीडियम हमें चाहिएगा, ठीक है। अब जो हमारे पास जो पानी आया था उसके साथ इसको हम रिएक्ट करवाते हैं, ठीक है। जो हमारे पास जो पानी आया था उसके साथ हम रिएक्ट कराते हैं, तो ये क्या करता है, ये अपने इस फॉर्म में आ जाता है अपने पास, ठीक है। H को ले लेता है, मतलब मिक्सअप हो जाता है। देखो हमने कोऑर्डिनेशन का, कोऑर्डिनेशन वाटर का फॉर्म पढ़ा था इससे पहले कि वाटर किस किस टाइप फॉर्म में बनता है, केमिकल प्रॉपर्टीज में हमने पढ़ा था। तो ये देखो ये उस फॉर्म में आ जाएगा कोऑर्डिनेशन में, ठीक है, ये इसके साथ अटैच हो जाएगा एक्चुअली।
ठीक है, हो गया, दोनों मिक्सअप हो गए एक्चुअली, दोनों घुल मिल गए, मतलब ये इसके अंदर ये प्रोसेस हो रहा है एक्चुअली। अब होता क्या है लास्ट फाइनल में, ये हमारे पास ये कंपाउंड आ गया, पूरा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड हमारे पास आ गया था, ठीक है। अब इसके अंदर मैंने बताया था कि इसके अंदर अदर सोर्स भी मौजूद होते हैं, जैसे हमारे पास सी एल माइनस है, सी ओ थ्री, ये भी साइड में आ, ऐसे नहीं एकदम प्योर फॉर्म में होगी कि सोल्ट तो काफ़ी है, लेकिन जो मेन रीजन जो हमारे पास होता है वो एक्चुअली कैल्शियम एंड मैग्नीशियम होता है, ठीक है। लेकिन अब ये इनके साथ ये भी मिक्सअप, इस पानी के साथ ये भी आए थे, अब इनको भी रिमूव करना है, तो ये क्या करते हैं, जब ये इसके साथ रिएक्ट करता है, ठीक है, ये जब इसके साथ रिएक्ट करता है तो ये एक्सचेंज कर लेते हैं अपने आप की जगह को कि तू तो इधर आ जा, मैं इधर चला जाता हूँ। तो क्या होता है कि ये जो अपने पास जो फालतू की जो और भी सोर्स आए थे ये इसके साथ एन एच थ्री के साथ जुड़ जाते हैं और ओ एच माइनस हमें अलग से मिल जाता है, ठीक है, ओ एच माइनस अलग हमें हो जाता है। तो अगर ध्यान से देखो कि जो पहला प्रोसेस था उसमें H plus हमें अलग से मिल गया था, ठीक है, इस पहले प्रोसेस में H plus अलग से मिल गया था, एसिडिक फॉर्म में मिला था लेकिन हमें मिल गया था। अब इसमें हमने देखा, हमने इसमें भी रिएक्शन करवाई, उस पानी के साथ वापस रिएक्शन करवाई तो आपस में कोऑर्डिनेशन कंपाउंड बना। जो अदर सोर्स है, ध्यान से देखना इसमें, औरों में जो अदर सोर्स है उनका अलग प्रोसेस था, लेकिन इसमें देखो हमारे पास जो अदर सोर्स हैं ये वाले, इनका भी इलाज हो गया इसके अंदर, ये इसके साथ रिएक्ट कर लेगा और ओ एच माइनस को बाहर निकाल देगा, ओ एच माइनस अलग हो जाएगा, ठीक है। इसका मतलब ये हमें कितनी प्योर फॉर्म में मिल रहा है एक्चुअली, है ना। तो यहाँ क्या होगा, एक तरफ हमें H plus मिल गया था, ठीक है, बाकी हमें कोई लेना देना नहीं है, हमें ओनली वाटर चाहिए। वो हार्ड फॉर्म था, कैल्शियम मैग्नीशियम अलग से निकल गया, उसमें हमारे पास जो अदर सोर्स है वो भी निकल गए। तो हमारे पास जो H plus है और इधर जो ओ एच माइनस है, ये आपस, ये बाकी तो वेस्टेज में निकल जाएगा एक्चुअली, ठीक है। और बाकी जो हमारे पास जो प्योर फॉर्म आ गई वो हमें एच टू ओ में मिल जाएगा, हमें जो मेन जो चाहिए था वो हमें मिल गया एक्चुअली। तो काफ़ी अच्छा प्रोसेस है ना, काफ़ी मतलब उसमें अगर हम इससे लास्ट जो मेथड हम आयन एक्सचेंज मेथड पढ़ रहे थे तो उसमें जो अदर सोर्स थे ये वाले, ये कहीं ना कहीं उसमें मिक्सअप होके हमारे पास आ रहे थे, ठीक है। और भी हम जैसे हम और भी मेथड हमने देखे थे उसमें है ना जो ये अदर जो सोर्स हैं ये भी मिक्सअप होके आ रहे थे, लेकिन इसमें देखो इसमें इसका इलाज इसी के दूसरे वाले इसमें मेथड में हो गया हमारे पास, एनायन एक्सचेंज रेजिन है, रेजिन है उसके अंदर इसका इलाज हो गया और हमें प्योर फॉर्म में एक्चुअली वाटर हमें मिल जाता है एक्चुअली इसके अंदर। बाकी जो है इसको हम फिल्टर करके अलग कर लेते हैं, लेकिन हमें जो वाटर मिलता है एक्चुअली वो प्योर फॉर्म में मिलता है, उसमें कोई सॉल्ट नहीं होगा। और देखो यहाँ पर हमारे पास एसिडिक था ये, यहाँ पर हमारे पास बेसिक है, दोनों मिलके हमने इस न्यूट्रल फॉर्म में आ जाएगा हमारे पास। तो ये बहुत ही इफेक्टिव मेथड है फोर्थ वाला, सिंथेटिक रेजिन मेथड, ठीक है। तो इस टाइप से हम जो वाटर की जो हार्डनेस है उसको रिमूव कर सकते हैं। एक्चुअली हमारे पास टेम्प्रेरी परमानेंट दो मेथड उसमें थे, चार मेथड इसमें है। और लगभग तीन चार में तो हमने मॉलिक्यूल डाले, उसमें कंपाउंड में वैसे नाम में फ़र्क आता है, नाम अलग हो जाता है उसमें कंपाउंड हम डाल देते हैं, ठीक है। एक्चुअली कुल मिला के तो बात ही है, इसमें ये रिएक्शंस है। देखो इसमें तो हमें कुछ ध्यान रखने वाली बात है नहीं, हमारे पास एक होगा एसिडिक, एक होगा बेसिक, और बाकी उनमें उन मॉलिक्यूल का जो फॉर्मूला है वो आपको याद रखना होगा, ठीक है। रिएक्शन में तो कुछ है नहीं एक्चुअली, रिएक्शन तो है, है नहीं कुछ, क्योंकि आयंस हैं, एक तरफ पॉजिटिव होगा एक तरफ नेगेटिव होगा। रिएक्स, रिएक्ट, सॉरी, रिएक्शन करेंगे तो एक तरफ पॉजिटिव नेगेटिव के साथ निकल लेगा, दूसरा भी पॉजिटिव नेगेटिव के साथ निकल लेगा, ठीक है। सिंपली तो हमें नॉर्मली पता ही है, ठीक है। तो इस टॉपिक में इतना ही, I think आपको समझ में आ गया हो, काफ़ी लंबा चौड़ा हो गया है ये, तो I think समझ में आ जाना चाहिए क्योंकि ज़्यादा कुछ इसमें कॉम्प्लेक्स है नहीं।